अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। ये video हम लोग social media के बारे में बना रहे हैं। हमें काफ़ी रिक्वेस्ट रिसीव हुई थी कि social media पे कैसे कंटेंट डाला जाए, कैसे बनाया जाए। तो उस चीज़ को आंसर करने के लिए हम लोग ये social media के से रिलेटेड एक video बना रहे हैं। ठीक है, इस video में कुछ टॉपिक्स हम लोग डिस्कस करेंगे, जैसे कि social media क्या है, मेजर प्लेयर्स कौन से कौन से हैं, और आपको social media आपके business को ग्रो करने में कैसे हेल्प कर सकता है। एक business का पर्सपेक्टिव देना है कि social media आपके लिए कैसे बेनिफिशियल हो सकता है। ठीक है, तो कोशिश कीजिएगा कि ये video आप कम्प्लीटली देखें, और अगर कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में आप हमें बता सकते हैं ताकि उस चीज़ को फिर आंसर किया जा सके। नेक्स्ट video जो होगी वो होगी कि आपको इस social media पे कैसे और किस कब आपको कंटेंट पोस्ट करना चाहिए आपके business को इम्प्रूव करने के लिए। तो नेक्स्ट हम लोग मेरा इंट्रोडक्शन दे देते हैं। मेरा नाम Aamir Rizvi है, मैं ग्राफिक डिज़ाइनर हूँ। ठीक हो गया, मैं को फाउंडर और business डायरेक्टर हूँ studio three design and art consultant, जो कि क्वेटा में है। मेरा प्रोफेशनल एक्सपीरियंस पाँच साल का है और मैं एज ए ग्राफिक डिज़ाइनर और social media मैनेजर काम कर रहा हूँ कुछ business के लिए पाकिस्तान में। नीचे मेरा instagram का आईडी है, अगर आपको कोई क्वेश्चन हो, कोई चीज़ आप पूछना चाह रहे हैं तो ये instagram आईडी पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन ये आता है कि social media क्या है। social media जनाब एक internet interactive web based applications होती हैं जो कि सर्वाइव करती हैं कंटेंट पे, जो कि फ़ोटोज़, वीडियोज़ एंड टेक्स्ट की फॉर्म में होता है। ये कंटेंट यूज़र्स क्रिएट करते हैं जिस पे social media सर्वाइव करता है। social media फैसिलिटेट करता है ऑनलाइन कनेक्शंस की मेकिंग में। ठीक है, आपने social media को यूज़ करना है, जब तक कोई कनेक्शन आपका social media पे नहीं होगा तो उस चीज़ का कोई फ़ायदा नहीं है। social media लोगों को लोगों से मिलाता है और लोगों को ग्रुप से मिलाता है। ठीक हो गया, ये इसका बेसिक मकसद है, कनेक्टिविटी इसका बेसिक मकसद है। ठीक हो गया। <clears throat> social media की जो सर्विसेज हैं वो यूजुअली डेस्कटॉप, लैपटॉप्स और मोबाइल फ़ोन, मोबाइल डिवाइसेस पे एक्सेस किया जाता है। Mobile devices like phones and tablets. अब नेक्स्ट ये आता है कि social media की जो साइकोलॉजी है, जो गेम है, वो किस चीज़ पे बेस करती है। social media का जो आइडिया है वो रिवॉल्व करता है एक सिंगल फैक्टर इंगेजमेंट के ऊपर। इंगेजमेंट इस तरह कि अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर हैं और अगर आप इंगेजिंग कंटेंट क्रिएट कर रहे हैं तो आपका कंटेंट social media के जो प्लेटफॉर्म्स हैं वो प्रेफर करेंगे ऑन अदर क्रिएटर्स। आपके कंटेंट पे अगर क्रिएटर्स जो हैं, सॉरी यूज़र्स जो हैं वो ज़्यादा इंगेज हो रहे हैं तो social media आपको इंसेंटिवाइज करेगा डिफरेंट मैनर्स में। कुछ मैनर्स इस तरह के होते हैं कि वो आपको in the form of payment आपको दिया जाता है और आपको यूज़रशिप फॉलोअरशिप आपको प्रोवाइड की जाती है मैक्सिमम जितनी अदर एज़ कंपेयर टू उन क्रिएटर्स की जिनकी इंगेजमेंट लेवल थोड़ा सा कम होता है। ठीक है। हाँ, जो social media का जो एम है वो ये होता है कि यूज़र्स को मैक्सिमम टाइम के लिए social media platforms पे इंगेज रखा जाए। उसमें अगर आप स्टिकी कंटेंट क्रिएट कर सकते हैं जो मैक्सिमम इंगेजमेंट लाता है social media के प्लेटफॉर्म पे, तो आप बेटर क्रिएटर हैं। social media के on basis of user base at the time of making of this video कुछ स्टैटिस्टिक्स हैं कि कितनी यूज़रशिप है। इंटरनेट जो है वो बहुत क्राउडेड स्पेस है social media के हवाले से। मीनिंग ये कि social media की काफ़ी सारी साइट्स हैं जिस पे मत कहने का मतलब ये है कि social media की काफ़ी सारी साइट्स इंटरनेट पे अवेलेबल हैं, मुख्तलिफ़ मुख्तलिफ़ हवाले से अवेलेबल हैं। कुछ social media साइट्स जो हैं स्पेशलाइज़ करती हैं video स्ट्रीमिंग में, कुछ मल्टीपल होती हैं, कुछ business रिलेटेड होती हैं, कुछ मतलब फॉर्मेट्स अलग अलग हैं इन चीज़ के। इस video में हम सिक्स social media साइट्स को हम ब्रीफली डिस्कस करेंगे। facebook की जो यूज़रशिप है according to Statista dot com two point seven billion monthly active users Facebook के हैं। youtube के two point sorry two billion monthly active users according to Statista. Instagram one billion active monthly users according to Statista. LinkedIn के two sorry seven twenty two million users हैं according to LinkedIn themselves. Pinterest के four four forty two million monthly active users हैं अकॉर्डिंग टू स्टेटिस्टा। twitter के three thirty million active users हैं अकॉर्डिंग टू ओबरी ओबरी ओबरलो सॉरी ओबरलो डॉट कॉम। ये सारे स्टैटिक्स स्टैटिस्टिक्स जो हैं ये at the time of making of this video तक करेक्ट हैं। facebook एंड instagram, इस video में हम मेजरली दो प्लेटफॉर्म्स को यूज़ इंट्रोड्यूस करेंगे या डिस्कस करेंगे, जिसमें facebook एंड instagram आता है। इन दोनों वेबसाइट्स को इंट्रोडक्शन की कोई नीड नहीं है। facebook बड़ा है instagram से, और instagram जो है वो facebook ओन्ड है along with its user base. इस video में हम वो चीज़ें यूज़ डिस्कस करेंगे कि ये यूज़र्स को, ये दोनों प्लेटफॉर्म्स यूज़र्स को और बिजनेसेस को किस तरह फैसिलिटेट करते हैं ग्रो करने में। ठीक हो गया। Instagram and Facebook for users. अब ये चीज़ें क्या, ये ये दोनों प्लेटफॉर्म्स क्या सर्विस प्रोवाइड करते हैं यूज़र्स को? तो जनाब ये प्रोवाइड करते हैं entertainment, engagement, instant messaging, photo and video library, search engine, event hosting, job locator, weather services, stories, connecting connectivity with friends and family, online shopping experience, native camera app for Instagram. ये सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं यूज़र्स को, जिससे यूज़र्स मैक्सिमम टाइम इस प्लेटफॉर्म पर इंगेज रहता है।
ठीक है इंटरटेनमेंट के लिए ये लोग क्या करते हैं? इंटरटेनमेंट के लिए ये लोग मुख्तलिफ़ सर्विस कंटेंट मुख्तलिफ़ मुख्तलिफ़ टाइप के कंटेंट को होस्ट करते हैं। लाइक मीम्स हो गए फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ हो गई। और इंगेजमेंट देयरफॉर वो इंगेजमेंट ब्रिंग करती है वो चीज़ें। इंस्टेंट मैसेजिंग ये होती है कि अगर आपने किसी फैमिली मेम्बर से कोई कांटेक्ट किया डिस्कस करना है तो ये आपको एक मीडियम चैनल प्रोवाइड करती हैं जिसके थ्रू आप कंटेंट सॉरी उस बंदे से इंस्टेंटली कम्युनिकेट कर सकते हैं। Photo and video library host करती है जो कि आपकी पर्सनल फ़ोटोज़ हो सकती हैं, कोई event की पिक्चर्स हो सकती हैं, आप उसको इधर अपलोड करके आप फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ के साथ शेयर कर सकते हैं और इवन आप इनको यहाँ रख के आप स्टोर भी कर सकते हैं ताकि फॉर फ्यूचर यूज़। सर्च इंजन की सर्विस, अब लेट सपोज़ आप एक सिटी में हैं, आप न्यू सिटी में गए हैं तो वहाँ जाने के बाद आपको नहीं पता कि यहाँ कौन से कौन से रेस्टोरेंट्स अवेलेबल हैं या यहाँ मुख्तलिफ़ चीज़ें अगर आपको इस रेस्टोरेंट्स की आप सर्च सर्च कर सकते हैं या फिर आप कुछ इस तरह का सर्च कर सकते हैं जो कि आपको उस सिटी के बारे में नहीं पता। ठीक है, तो ये आपको सर्च इंजन की सर्विस भी प्रोवाइड करती है। event hosting क्या होती है? आपने आपके facebook फ्रेंड्स के साथ मिल के या उनको इनवाइट करने के लिए आपने एक event ऑर्गेनाइज़ करना है, तो उसके लिए आप event facebook पे ये ये क्रिएट कर सकते हैं जिसमें आप होस्ट hosting उसकी कर सकते हैं फ्रेंड्स के साथ मिल के। तो इस तरह facebook आपको event hosting की सर्विस प्रोवाइड करता है। जॉब लोकेटर क्या होता है? एज अ लेमैन अगर आप एज अ यूज़र facebook को यूज़ कर रहे हैं तो और आपको एक जॉब की नीड है तो आप इस पर सर्च कर सकते हैं कि जॉब प्रोवाइडर्स जो हैं अगर उन्होंने कोई जॉब पोस्ट की हुई है तो आपको मिल सकती है, आप उस पर सीवी ड्रॉप कर सकते हैं या जॉब प्रोवाइडर से आप डायरेक्ट कम्युनिकेट कर सकते हैं कुछ चीज़ें, मतलब एक चैनल प्रोवाइड करती हैं चीज़ सर्विसेज। वेदर सर्विसेज क्या होती हैं? वही सिमिलरली जैसे सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है ये चीज़ कि अगर आपने आपको वेदर की इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड है तो आप वो चीज़ें डायरेक्टली social media से यूज़ कर सकते हैं। स्टोरी एक लग्जरी फीचर है या लीजर टाइम फीचर है, इसमें एज सच यूज़र के लिए अदर देन इंजॉयमेंट कोई फैक्टर नहीं है। Connectivity with friends and family self explanatory है। Online shopping experience, online shopping experience तरह होता है कि आप एक स्टोर है, आपने कैटलॉग, आप, आपके पास टाइम नहीं है किसी जगह पे जाके उसके स्टोर उस, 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 उस business की शॉप या आउटलेट पे जाके वो चीज़ ब्राउज़ करने का, तो आप उनका ऑनलाइन कैटलॉग चेक कर सकते हैं, जिससे आप ऑनलाइन एक्सपीरियंस कर सकते हैं कि ये वो चीज़ किस तरह की, वो किस किस तरह के प्रोडक्ट्स प्रोवाइड प्रोवाइड कर रहे हैं और क्या प्राइस रेंज है। ठीक है, और instagram के लिए एक नेटिव फीचर है कैमरा ऐप का, उससे आप पिक्चर शूट करके उस पर फिल्टर्स अप्लाई करके ऑनलाइन वही photo होस्ट कर सकते हैं। तो ये सारे फीचर्स मेनली ये ये कुछ फीचर्स हैं। आई होप आई थिंक कि मैंने एक दो मिस भी किए होंगे। अगर कुछ मिस हो गया है तो आप काइंडली मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि क्या मैंने मिस किया है और नेक्स्ट टाइम उसको इम्प्रूव करेंगे। Instagram and Facebook for businesses, अब ये दो सर्विस, ये जो प्लेटफॉर्म्स हैं, ये एज अ business आपको कैसे सपोर्ट कर सकते हैं।
फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल अगर आपको एज अपने आप को नॉमिनेट करना है कि आप business हैं तो आपको सबसे पहले ज़रूरत होगी business या फ़ैन पेज को क्रिएट करने की। इससे facebook को पता चल जाएगा इस पेज पे या इस business फ़ैन पेज पे जो कंटेंट आ रहा है वो उसको हमने as a business take up करना है। ठीक हो गया। फिर उसके बाद geo tagging की सर्विस है, instant messaging, photo library, insight, stories, real time feedback, hashtags, market place, e shop, jobs manager, business manager, ads manager, recommendation and reviews, business profiles for Instagram, appointment bookings, content monetization. Geo tagging क्या होती है? ये geo tagging जो है वो बेसिकली शॉप्स और रेस्टोरेंट्स के लिए ज़्यादा फैसिलिटेट करती है उन चीज़ों को, क्योंकि अगर आप कोई नया आप कोई नया बंदा आपके सिटी में आ रहा है तो उसने रेस्टोरेंट सर्च करने हैं अकॉर्डिंग टू कुजीन जो ऑफ़र की जा रही है, तो आप उसको विद लोकेशन उस चीज़ को टैग कर सकते हैं कि आपको इंस्टेंट मैसेजिंग सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। Photo एंड video लाइब्रेरी बता चुका हूँ मैं। insights क्या होते हैं? जब आप पेज क्रिएट करते हैं तो आपको एक फ्री सर्विस प्रोवाइड की जाती है insights की कि आपका एक्स वाई जी जो कंटेंट आपने पोस्ट किया है वो ऑडियंस के माइंड में कैसे सर्कुलेट कर रहा है और कैसा परफॉर्म कर रहा है। इस तरह आपके लिए ईजी हो जाता है कि अगर उस कंटेंट को टेक डाउन करने की नीड है या नहीं ज़रूरत है, तो ये चीज़ें आप इस चीज़ के बेस पे आप यूज़ कर सकते हैं। business के लिए स्टोरीज़ का जो फीचर है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एज अ यूज़र अगर स्टोरीज़ को देखा जाए तो जस्ट वो एक viewing as a video platform होता है कि आप देखो पंद्रह सेकंड या बीस सेकंड की video आप देखते हैं और नेक्स्ट आप कर देते हैं। फिर स्टोरीज़ क्या होती है कि आप इसमें आपने कोई video बनाई स्पेसिफिक प्रोडक्ट ओरिएंटेड, अगर आपने एक स्टोरी क्रिएट की है तो वो यूज़र को फीड हो जाती है। रियल टाइम फीडबैक क्या होती है? आपने कोई कंटेंट पोस्ट किया है, आपको आप चाह रहे हैं कि इस पर कोई उसका उस कंटेंट पे मुझे कोई फीडबैक मिल जाए कि मैं आया इस चीज़ को प्रोडक्शन में लेके जाऊँ या नहीं लेके जाऊँ, तो आप क्लाइंट कस्टमर्स के साथ या ऑडियंस के साथ आप वो चीज़ और डायरेक्टली डिस्कस कर सकते हैं, आपको रियल टाइम फीडबैक मिल सकता है। कॉन्ट्रेरी अगर इस चीज़ की आप देखा जाए, अगर आपको फीडबैक चाहिए कस्टमर के लिए तो कस्टमर को घर से उठा के आपके स्टोर तक लाने की ज़रूरत पड़ती है, तो वो चीज़ फीडबैक वाला जो एक लेंथी प्रोसेस था उसको शॉर्टन कर दिया है इस चीज़ ने। हैशटैग्स क्या होते हैं? फॉर एग्जांपल आपने कोई event से रिलेटेड कोई प्रोडक्ट लाइन आपने लॉन्च करनी है तो उसमें आपको एक hashtag क्रिएट करना है जिससे वो चीज़ एक्सेसिबल हो जाती है। आपने कोई hashtag क्रिएट किया और आपने उस चीज़ की अवेयरनेस दे दी एक पोस्ट क्रिएट करके। आपने जब उसकी पोस्ट क्रिएट कर दी तो आवाम ये जो ऑडियंस है वो hashtag सर्च करके आपके उस स्पेसिफिक कंटेंट तक रीच कर सकती है। मार्केट मार्केट प्लेस और ई शॉप क्या होता है? आप अगर किसी को अपने कैटलॉग को ब्राउज़ करवाना चाह रहे हैं कि कस्टमर को या ऑडियंस को आपके स्टोर तक आने की ज़रूरत नहीं है, आप चाह रहे हैं कि वो अपने घर की कंफर्ट से बैठ के हमारा कैटलॉग देख ले, तो आप वो चीज़ यहाँ क्रिएट करके वो कर सकते हैं। जॉब्स मैनेजर क्या होता है? आपको कोई एम्प्लॉय की रिक्वायरमेंट है तो आप जॉब पोस्ट कर सकते हैं। जॉब्स मैनेजर में के अकॉर्ड के थ्रू आप वो चीज़ पोस्ट कर सकते हैं, जिस तरह पर जॉब लोकेटर में ऑडियंस जो है उस चीज़ को सर्च कर सकती है। business मैनेजर क्या होता है? business मैनेजर ये होता है कि फॉर एग्जांपल आपने कोलैबोरेशन करनी है किसी फेलो business के साथ, तो business मैनेजर में जाके आप वो सारी सेटिंग्स आप हैंडल कर सकते हैं कि लेट सपोज़ आपको किसी किसी दूसरे business के एसेट्स की रिक्वायरमेंट है, लेट सपोज़ ऑडियंस उसने क्या डिफाइन की हुई है अपने business की, उसकी रिक्वायरमेंट है, तो business business मैनेजर में जाके आप उससे दूसरे business से उसकी ऑडियंस रिक्वेस्ट कर सकते हैं, असिस्टेंस रिक्वेस्ट कर सकते हैं, तो वो आपको अलाउ कर देगा और आप वो चीज़ अपने business में इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो ये फ़ायदा है business मैनेजर का। ads मैनेजर क्या होता है? अब सीधी सी बात है कि जब आप business स्टार्ट कर रहे हैं तो आपको एडवर्टाइजमेंट की तो ज़रूरत है। तो जब आप फ़ैन पेज क्रिएट करते हैं या business पेज क्रिएट करते हैं तो आपको नेटिवली एक ads मैनेजर प्रोवाइड किया जाता है। इसमें आप अपनी मर्ज़ी के कंटेंट के साथ एडवर्टाइजमेंट कैंपेन्स आप रन कर सकते हैं, ए बी टेस्ट आप लगा सकते हैं, जिससे आपको पता चलेगा कि आपकी ऑडियंस जो है आपकी कौन से ऐड के साथ ज़्यादा इंगेज हो रही है। प्लस आपको ऐड की पेमेंट करने के लिए कहीं जाना नहीं पड़ेगा, इधर से ही आप पेमेंट कर सकते हैं। रिकमेंडेशन एंड reviews क्या होता है जनाब? Recommended recommendations and reviews, let suppose आपने एक business स्टार्ट किया है, आपको reviews और रिकमेंडेशंस की ज़रूरत है, तो आप अपने कस्टमर से ऑनलाइन या अगर वो आपके रेस्टोरेंट पे विज़िट कर रहा है तो आप उससे वो चीज़ उसके आईडी से आप रिव्यू रिव्यू ले सकते हैं। रेस्टोरेंट इंडस्ट्री में ये फूड इंडस्ट्री में ये reviews वाला जो फैक्टर है ये काफ़ी नोटिस किया जाता है कि लेट सपोज़ एक सिनेरियो हम इमेजिन करते हैं कि अगर आपका एक business है और रेस्टोरेंट business है या तो अगर आपने कोई एक नई डिश आपने स्टार्ट की है, ऑफ़र करना स्टार्ट किया है, तो अगर कोई कस्टमर आके उसके बारे में कोई अच्छा रिव्यू दे के जाएगा तो कोई जो थर्ड पर थर्ड कस्टमर जो है आपका वो अगर उस रिव्यू को देखेगा तो लाजमी वो चीज़ ट्राई करने का उसका दिल करेगा या माइंड बन जाएगा, तो उस तरह आपको बूस्ट मिल सकता है उस रेसिपी को। ठीक है, business प्रोफाइल्स फॉर instagram, अब ये इनमें से कुछ फीचर्स जैसे insights हो गया, रियल टाइम फीडबैक, hashtags हो गई, ये वाले सर्विस instagram पे प्रोवाइड की जाती हैं, लेकिन उसके लिए आपको अपनी नॉर्मल प्रोफाइल को business प्रोफाइल में कन्वर्ट करना पड़ता है instagram में, तो ये सारे फीचर्स अनलॉक हो जाते हैं आपके लिए। appointment बुकिंग्स क्या होती है? अगर कोई कस्टमर आपसे मिलना चाह रहा है, लेट सपोज़ आपका किसी आ, कोई आपका business है, कोई सर्विस ओरिएंटेड business है, जैसे कि कोई डेंटिस्ट का business है या कोई डॉक्टर हैं आप और आपने कोई facebook पेज क्रिएट किया हुआ है। अब एक पेशेंट है, उसको या तो अब वो आपको फ़ोन करके आपसे booking कर ले, आपसे आपके असिस्टेंट से, या वो आपकी से ऑनलाइन appointment booking करवा सकता है थ्रू social media. ये आपको सर्विस तरह प्रोवाइड की जाती है, इसलिए प्रोवाइड की जाती है कि आपका टाइम सेव हो सके। ये सारे प्रोसेस ऑटोमेटिक होते हैं, कस्टमर आके आपकी appointment अगर अनलॉक हुई हुई है तो ये चीज़ उधर से ऑटोमेटिक अवेलेबल स्लॉट्स में से अपने लिए टाइम फिट कर फिक्स करता है और आपको नोटिफिकेशन आ जाता है कि ये appointment बुक हो चुका है।
नेक्स्ट आ जाता है जनाब, नेक्स्ट और तकरीबन लास्ट आ जाता है कंटेंट मोनेटाइजेशन। वही इंसेंटिवाइज करने वाली जो बात मैंने की थी, उसके अकॉर्डिंग कंटेंट मोनेटाइजेशन एक फ़ीचर है जिसमें आपके, आपको कंटेंट क्रिएट करने के social media पे करता है कि आप भी एज अ कंटेंट क्रिएटर उसी social media पे रहें। तो जब आपके कंटेंट का मोनेटाइजेशन किया जाता है तो इसमें क्या होता है कि आपको social media पे कर रहा होता है। कुछ आपके कंटेंट पे इन अगर कोई video आपने पोस्ट किया तो इन स्ट्रीम ads होते हैं, कोई आर्टिकल लिखा है तो उसके अंदर बिल्ट इन ads होते हैं जिससे एडवर्टाइज़र्स जो हैं वो आपके कंटेंट के ऊपर एडवर्टाइजमेंट कर सकते हैं। तो ये थे कुछ business features social media जो हमें प्रोवाइड कर रहा है। नेक्स्ट अगर कोई क्वेश्चन हो आपके माइंड में तो मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। See you in the next video.